साई की बात। बच्चे, इतना तो हूँ मैं मेरे बच्चे तुम्हारे लिए कि जो भी तुम अपने दिल में, अपने मन में किसी के लिए महसूस करते हो ना, वो तुम मेरे साथ वार्तालाप कर सकते हो। बेखौफ होकर अपने साईं से हर एक बात कह सकते हो जो भी तुम्हारे दिल में है। अगर हाँ किसी के लिए तुम्हारे मन में घृणा या नफरत आती है मेरे बच्चे, या तुम्हारे मुख पर अपशब्द आ जाते हैं, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे और मैं समझता भी हूँ, और तुम्हें हक भी है मेरे बच्चे कि तुम अपने मन की सारी बातें अपने साईं के सामने प्रकट कर सको। मैं तो तुम्हारा बाबा हूँ ना, जिन्होंने तुम्हें तड़पाया है मेरे बच्चे। मैं ज़्यादा उम्मीद भी नहीं रखता कि उनके लिए तुम ज़्यादा अच्छा सोचो। मैं जानता हूँ कि तुम उन्हें माफ़ नहीं कर पा रहे, और मैं भी कहाँ कर पा रहा हूँ मेरे बच्चे, कहाँ कर पा रहा हूँ। अपने दिल की सारी बातें अपने साईं से कह दिया करो, ये सोचे बिना कि साईं क्या सोचेंगे, क्योंकि तुम्हारा साईं तो तुम्हारा मन पढ़ लेता है मेरे बच्चे। खैर छोड़ो मेरे बच्चे, सुनो मेरे बच्चे, विशेष कुछ सालों के अंदर मेरे बच्चे जो तुमने आज फैसले लिए हैं ना, उसके कारण मेरे बच्चे तुम्हारे आने वाला साल बहुत खूबसूरत होगा मेरे बच्चे। तुम अपनी ज़िंदगी में कुछ बहुत बड़ा करोगे, देखना। तुम्हें आज की स्थिति देखकर ऐसा लगता है ना कि साईं कल का क्या होगा, कल का भविष्य कैसा होगा। तो मेरे बच्चे, जो ये संघर्ष के दौर मैंने तुम्हें दिए हैं ना मेरे बच्चे, इसमें जूझो मेरे बच्चे, जितना हो सकता है जूझो, क्योंकि ये संघर्ष के दिन है ना, और तुम्हारी मेहनत की बूंदें, एक एक बूंद का हिसाब तुम्हारा साईं रखेगा विश्वास के साथ। पागलों की तरह मेहनत करना मेरे बच्चे, हिम्मत से और ताकत से, कभी भी कमज़ोर मत पड़ना। और तुम जितना मुझसे प्यार करोगे ना मेरे बच्चे, आने वाले कुछ सालों में तुम वहाँ खड़े होगे जहाँ तुम सोच भी नहीं सकते, और तुम्हारे रास्ते कोई अड़चन नहीं आ सकती, किसी की औकात नहीं है कि तुम्हारे रास्ते कोई आ जाए। और तुम ये मत सोचो कि आगे चलकर तुम पर कोई कैसा वार करेगा, सबका तोड़ तुम पहले से ही निकाल लोगे मेरे बच्चे। तुम्हारा साईं है ना, और तुम्हारा बाबा हूँ, तुम्हारे बाप होने के हक से कह रहा हूँ मेरे बच्चे, निडर होकर चलो मेरे बच्चे, कोई तुम्हें छू नहीं पाएगा, किसी की औकात नहीं है मेरे बच्चे। वो आंसू मैंने बखूबी देखे हैं मैंने बच्चे तुम्हारे, तुम्हारी आंखों में। और वो बीती बातों को सोचना बंद कर दो मेरे बच्चे। वो बीती बातें नहीं जो कुछ साल पहले हुई थी, जो पिछले दिनों भी हुई थी ना मेरे बच्चे, जो बीत गई हैं वो भी बीती ही बातें हैं मेरे बच्चे, उसका भी चिंतन करना छोड़ दो मेरे बच्चे। जब तुम्हारा साईं है, जब तुम्हारी जिम्मेदारी तुम्हारे साईं ने ली है मेरे बच्चे, तो बस बेखौफ होकर जियो, निडर होकर जियो, क्योंकि तुम्हारे साईं का हाथ हमेशा तुम्हारे पास है, हमेशा। और जब भी मेरी याद आए या जब भी लगे ना कि साईं मैं कमज़ोर हूँ, तो मुझे बुलाना, मैं आऊँगा तुम्हें हिम्मत देने मेरे बच्चे। तुम्हारा साईं तुम्हारा पिता है मेरे बच्चे। और सुनो, शिरडी आने के तुम्हें बहुत सारे इशारे मिल रहे हैं, जानते हो ना? तुम चाहे मेरे मंदिर आओ या शिरडी आओ मेरे बच्चे, लेकिन ज़रूरी है सचमुच में अपने साईं को पा लेना मेरे बच्चे, और तुमने वो पा लिया है मेरे बच्चे। तुम चाहे शिरडी आओ या मंदिर, तुम जहाँ मुझे पुकारोगे ना, वहाँ तुम्हारा साईं आकर तुम्हारे सामने प्रकट हो जाएगा मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करो तुम्हारे भविष्य की, तुम्हारे चीज़ों की मेरे बच्चे। बस सुख शांति से अपना जीवन बिताओ। और सुनो, आज जश्न में बस थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर किसी पर तुम्हें थोड़ा सा भी शक होना मेरे बच्चे कि कोई खाने में तुम्हें कुछ दे सकता है, तो उसमें उदी डालकर मेरे बच्चे उसका सेवन करना, उसे ऐसा ही मत लेना। और अगर खा लिया है तो उदी ज़रूर खा लेना मेरे बच्चे, वो चीज़ बेअसर हो जाएगी, तुम पर कोई असर नहीं होगा मेरे बच्चे। बस ध्यान से रहना मेरे बच्चे, तुम्हारी उदी स्वयं रक्षा करेगी। और बाकी है ना तुम्हारा साईं तुम्हारे साथ मेरे बच्चे, हमेशा हूँ, कभी भी चिंता मत करना। मेरा आशीष और मेरा आशीर्वाद तो तुम्हारे साथ हमेशा है मेरे बच्चे। जिन्होंने तुम्हें धोखा दिया है ना, जिन्होंने तुम्हारे साथ विश्वासघात किया है, उन्हें लगता है कि तुम गिर चुके हो, लेकिन तुम गिरकर दोबारा उठोगे, तुम्हारा साईं तुम्हें दोबारा उठाएगा मेरे बच्चे। तुम कमज़ोर नहीं, कमज़ोर वो होते हैं जो एक बार गिरकर दोबारा नहीं उठते, लेकिन तुम साईं के बच्चे हो, तुम गिरकर दोबारा उठोगे और वहाँ तक पहुँचोगे जहाँ तक कोई नहीं पहुँच पाया और जो आसानी से नहीं पहुँच सकता, क्योंकि तुम्हारे ऊपर तो तुम्हारे साईं का आशीर्वाद है। तुम बिल्कुल चिंता मत करो। जब तुम्हारी साईं माँ तुम्हारे साथ है मेरे बच्चे, तो किसी भी बात से डरने की ज़रूरत नहीं है मेरे बच्चे। और सुनो, कुछ अपने बच्चों को बोलना चाहता हूँ कि 108 बार एक माला मेरे बच्चे ओम साई रक्षक शरणम, ओम साई रक्षक शरणम का जाप करना शुरू करो। तुम्हारे मन में भी शांति आएगी और तुम्हें भी अच्छा महसूस होगा मेरे बच्चे। बाकी तुम्हारा साईं तो हमेशा तुम्हारे साथ है मेरे बच्चे, हमेशा। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, खुश रहो, बहुत सारा प्यार है मेरा। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।